वार्स जोन में आ गया एरान इस्राइल पर पहली मिसाइल लॉंच खाड़ी में यूएस सैंड अड़े फॉर्स टार्गेट शाहाब द्री से दहलेगा इस्राइल सजिल से ओड़ेंगे यूएस के जंगी पेड़े इरान इस्राइल टककर ट्रम्प लाएंगे बड़ा ट्वेस्ट विस्फोटर विद्भनसक हतियार महाविनाशकारी प्रहार इस्लामिक रेवलूश्री गार्ड्स ओर ने युद्ध का ट्रेलर दिखा दिया है समंदर में इरान अपने दुश्पनों को मूतोर जवाब देने उतर गया है बैटल शिप, मिसाइले, डेस्टोयर और महाविनाशकारी हतियारों से लैस इरानी नेवी तहलका मचा रही है इस्राइल और अमेरिका से टक्कर लेने का ऐलान भी इरानी नेवी के टॉप कमांडर्स ने कर दिया है लेकिन इरान के तैश में आते ही अमेरिका बैक फुट पर चला किया बाइडन ने इरान के जवाबी हमले पर क्या कहा? बहुत गोर से देखिएगा इस्राइल भी इरान के गुस्से और बदले की आग को देख ठर्रा गया है लेकिन इरान अब रुकने वाला नहीं है किसी भी चाल में फसने के लिए खामने इर रेडी नहीं है क्योंकि इरान में घुस कर हानिया का मर्डर्स गाजा में मुहम्मद दैफ का सफाया लेबनान में हेजबॉल्ला की पिटाई, यमन में हूथियों पर हमले क्या-क्या बरदाश्ट करेगा इरान इरान के बरदाश्ट के हद पार हो गई है इरान के पास जवाब देने के सिवाद कोई और रास्ता नहीं बचा है एरान सब्रका और इम्तिहान देने के लिए तैयार नहीं है एरान के सर्वेसर्वा अली खामनेई ने इस्रेल को, अमेरिका को और उसका साथ दे रहे अरब देशों को अपनी मिसाईल ताकक का एसास कराने का मन बना लिया है इरान धमकी की बजाए अब धमाखे के मनसूबे बना चुका है लेकिन इरान के पलटवार से मचने वाली तबाही कानुमान लगाने के बाद अमेरिका ने युद्ध पर ब्रेक लगाने की कोशिशें शुरू कर दी है सही मायने में कहा जाए तो सुपर पावर ने इरान के आगे सरेंडर कर दिया है प्रेसेडन्ट जो बाइडन का ये बयान फिर सुनिये सिर्फ एक शब्द में उनका खौफ जाहिर हो रहा है इरान को जब से रूस से हथियार और सपोर्ट मिला है तब से इरान अटैकिंग मोड में है इरान और इस्रेल के बीच युद्ध का माहौल बनने के बाद रूस ने इरान की 15 साल पुरानी दिमांड पूरी करते हुए उसे S-400 एर डिफेंस सिस्टम देने का अलान कर दिया S-400 दुनिया का सबसे अडवांस एंटी एर डिफेंस सिस्टम है S-400 एर डिफेंस मिसाइल सिस्टम आस्मान से घात लगा कर हुए हमला बर मिसाइल को पल भर में राख कर देता है S-400 से इरान आज पास के बड़े इलाके पर नज़र रख पाएगा S-400 की सबसे खास बात यह है कि इसे कहीं भी मूव करना आसान है S-400 को नैटो द्वारा S-821 क्रावलार लॉंग रेंज डिफेंस मिसाइल सिस्टम कहा जाता है पोतिन का बाहुबली कहा जाने वाला S-400 माइनस सेवेंटी डिग्री तक तापमान में काम करने में सक्षम है रूस के साथ पाकिस्तान भी इरान के सपोर्ट में उसे शाहीन 3 मिसाइल देने की प्लानिंग कर चुका है शाहीन 3 पाकिस्तान की सबसे खतरनाक मिसाइल है 19.3 मीटर लंबी इस मिसाइल की रेंज 2750 किलो मीटर है यानि इसरैल क्या उसके आसपास के अमेरिकी सेन अड़े भी इरान की रेंज में होंगे